अंग्रेजों ने भारत पर करीब 200 सालों तक अपनी हुकूमत चलाई और इस दोरान कई अत्याचार किये पिछले साल जाइलन सुल्वन और जेसन हिकेल ने अपनी रिसर्च रिपोर्ट कैपिटलिस्म एंड एक्स्रीम पॉवर्टी में दावा किया कि बिटिश सरकार के उपनिवेश काल के 40 साल में 165 मिलियन भारतिय या तो मारे गए या पीडित हुई थे विशेसक्यों का दावा है कि 1880 से 1920 के बीच बिटिश सामराजवाद की शक्ती अपने शिकर पर थी ये बिटेन के लिए तो फायदे की बात थी लेकिन भारत को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ 1899 से 1920 तक बिटिश उपनिवेशवाद की वज़े से करीब 50 मिलियन अतरिक्त मौते हुई इस दौरान सामान रूप से भी इतनी ही मौते हुई ऐसे में ये आकड़ा 100 मिलियन तक पहुँच गया एक शोध रिपोर्ट में ये भी दाबा किया गया क्यांग्रेजी हुकूमत ने अपने 200 साल के शासनकाल में भारत से करीब 45 पुरियन डॉलर की संपत्ति लूटी थी